तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अर्थिंग पिट का रेजिस्टेंस किस तरह से चेक किया जाता है, तो उसका कितना ओम आता है। तो ये हमारा Metravi का 1501 मॉडल है, जो ये पूरा Earthing resistance चेक करने के लिए पूरा किट दिया हुआ है। उसमें से दो रॉड भी दिया हुआ है जिसको हम मिट्टी में गाड़ना पड़ता है उसको अर्थिंग चेक करने के लिए। उसके साथ साथ ये क्रोकोडाइल क्लिप भी दिया हुआ है नेल के साथ, तो लंबा लंबा केबल भी दिया हुआ है 20 मीटर का। ये पूरे सेट पूरा किट में आता है। तो ये अर्थिंग चेक करने के लिए जो भी किट आप खरीदते हैं तो उसमें से ये आपको सारे चीज़ मिल जाएगा। ये भी एक केबल जैसा जो प्रॉप जैसा है, तो उसको थियोरेटिकली समझ लेते हैं। मान लीजिए ये आपका मिट्टी है जिसमें आपका अर्थिंग को पीट लगा हुआ है। तो अर्थिंग पीट नॉर्मली पाँच से छः फीट मिट्टी के अंदर रहता है। तो ये जो अर्थिंग पीट है उसका रेजिस्टेंस चेक करना है आपको, तो उसको किस तरह से देखेंगे आइए देखिए। तो ये जो अर्थिंग पीट हमारा मिट्टी के अंदर गया है, उसमें मिट्टी में जो अंदर जो नमी रहता है उसमें कंटिन्यूटी पूरा फ्लो होकर रहता है। तो उसी के अगर वोल्टेज देंगे और जो अर्थिंग का टेस्ट करने के लिए जो रॉड दिया हुआ है उसको अगर मिट्टी में फंसाएंगे तो इसका डिस्टेंस जो होगा हमारा अर्थिंग पीट से एक फंसाएंगे 10 मीटर में और एक फंसाएंगे 20 मीटर में। ऐसा नहीं है कि एक ही लाइन में हो, कहीं पे भी आप उसको घुसा सकते हैं, लेकिन ये डिस्टेंस जो है हमारा एक 10 मीटर का रहेगा, एक रहेगा 20 मीटर का। तो उसमें 10 मीटर और 20 मीटर जो होगा उसमें हमारा केबल जो लंबा लंबा दिया हुआ है, रेड कलर और येलो वाला कि ग्रीन वाला भी लगा सकते हैं, तो उसको लगा के यहाँ से वोल्टेज देंगे तो उसी के अंदर में वोल्टेज आके जो मिट्टी में जो कंटिन्यूटी है मिट्टी के अंदर अर्थिंग का, वो कंटिन्यूटी से पास करके जब मीटर में आएगा सप्लाई तब जाके उसमें रेजिस्टेंस दिखाएगा। तो ये हो गया हमारा डिजिटल Earthing tester है जिसमें टेस्ट बटन दिया हुआ है। यहाँ से हम लोग कनेक्शन करने के लिए जो केबल देखे थे वो सब केबल you one और पी वन दोनों को शॉर्ट करके, अगर शॉर्ट नहीं हुआ है तो शॉर्ट करके वो केबल को हमें लगाना है अर्थिंग पीट पे। अगर ये डिजिटल किट आपके पास है तो उसमें you one P one का शॉर्ट करके एक केबल स्पेशल है जो उसमें दोनों को ऑलरेडी शॉर्ट किया हुआ है, उसका एक ही प्रोब निकला हुआ है। तो डायरेक्टली वो प्रोब आपका you one और पी वन में घुसाएंगे तो उसका दूसरा भाग जो है जिसमें क्रोकोडाइल क्लैंप लगा हुआ है उसको अर्थिंग वाला पीठ जिसको मापना है उसी में इसको लगा के रखना है। तो ये जो ई वन और पी वन पॉइंट यहाँ पे यूज हो गया और बाकी बचा ई टू और पी टू। तो ई टू और पी टू से जो जो कोई भी एक होगा चलेगा, तो दोनों में से एक लगाना है दस मीटर में, एक लगाएंगे बीस मीटर में। तो मान लीजिए ई टू अगर लगा दिया यहाँ पे तो पी टू को हमारे लगा दिए बीस मीटर में चलेगा, ऐसा कोई गलती नहीं होगा। तो दोनों को दोनों में से कोई एक लगाएंगे चलेगा। तो यहाँ पे हम पी टू लगा दिए, ये ब्लू वाला वायर लगा हुआ है, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं, तो येलो वाला वायर आपका होगा तो उसको भी लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्रोकोडाइल क्लैंप इसलिए लगता है कि ये अच्छे से पकड़ के रखे। तो एक हमारा दस मीटर में लगेगा, एक हमारा बीस मीटर में लगेगा। अगर आपका ज़्यादा लंबा जगह नहीं है तो जितना हो सकता है उतना लंबा कीजिए, इतना ज़रूरत नहीं है। तो नॉर्मली दस मीटर और बीस मीटर में चेक करना सही है। तो उसको बाद जब टेस्ट बटन दबाएंगे तब क्या होगा, वोल्टेज हमारा अर्थिंग पीट से जाके यहाँ से नीचे जो अर्थिंग का हमारा कंटिन्यूटी है पूरा अर्थ का, तो वहाँ से जाके ये प्रॉब से हमारा फिर से दोबारा मल्टीमीटर में जाएगा जो हमारा Earth Tester लगा हुआ है। तो उसी में से कितना वोल्टेज गया, कितना करंट फ्लो हुआ और उसी में से ओम्स लॉ के हिसाब से उसमें रेजिस्टेंस बता देगा। तो ये एक्चुअली हमारा वेस्टर्न ब्रिज में जैसे रेजिस्टेंस मापते हैं अननोन रेजिस्टेंस, ये उसी लॉ पे काम करता है। तो यहाँ पे हमारा इसी तरह से वोल्टेज जाके हमारा मिट्टी से जाके फिर प्रॉब में जाके प्रॉब से मीटर को जाता है। तो इसी तरह से ये कंटिन्यूटी फ्लो हो जाता है, उसमें कितना रेजिस्टेंस है हमको माप के बता सकते हैं। जितना कम रेजिस्टेंस होगा उतना अच्छा है। वन ओम से हमेशा नीचे रहने के लिए आपको जो मिट्टी जहाँ पे अर्थिंग हुआ है उसको गीला रखना पड़ेगा। तो ये गीला रहेगा तो वन ओम से नीचे रहेगा, तब जाके आपका अर्थिंग बिल्कुल सही रहेगा। हमेशा ये कोशिश करना है कि अर्थिंग का जो रेजिस्टेंस है उसको हमको वन ओम के नीचे रखना है। तो ये जो धूप के दिन में ये थोड़ा बढ़ जाता है, तो उसके लिए आपको जो ऊपर में जो होल रहता है उसमें नमक मिला के पानी में उसके अंदर बाल्टी में डालना है। तो डालने से क्या होगा कि वो एरिया पूरा वेट रहता है, तो वेट रहने से हमारा कंटिन्यूटी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अर्थिंग का जो पर्पज़ है वो आपका फुलफिल हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से लगाना है। तो ये हमारा पास एक जो Metravi का डिजिटल मीटर था, यहाँ पे जो हमारा प्रॉब दिया हुआ है दोनों को शॉर्ट करके यू वन और पी वन, तो वो प्रॉब हमने यहाँ पे लगा दिया, दोनों शॉर्ट हो गया। और उसका एक दूसरा भाग जो है हमको अर्थिंग में लगाना है, अर्थिंग पर जिसमें मेजर करेंगे। तो और एक येलो वाला और रेड वाला जो लंबा लंबा वायर दिया था बीस मीटर के आसपास, वो जो वायर दिया हुआ है उसको हम लगा दिए ई टू और पी टू में। तो पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि मीटर हमारा सही है कि नहीं। जैसे हमारा मेगर में चेक करते हैं जीरो दिखा रहा है कि नहीं, तो इस तरह से पहले हमारा मीटर को चेक करना पड़ेगा। तो तीनों प्रोब जो है हमारा यहाँ पे निकला था, ई वन पी वन एक ही है और पी टू और ई टू दो अलग अलग है। तो तीनों को यहाँ पे एक ही जगह में शॉर्ट करके यहाँ पे अगर टेस्ट बटन दबाएंगे तो हमको यहाँ पे जीरो ओम आना चाहिए। जीरो ओम आएगा तो हमको पता चलेगा कि ये पूरा कंटिन्यूटी है, उसके बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं है। अगर ये जीरो ओम नहीं आ रहा है तो आपका डिवाइस ख़राब है या फिर केबल भी ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे लॉक का बटन जो है दिया हुआ है, लॉक दबाने से ये कंटिन्यू कंटिन्यूसली वोल्टेज फ्लो करके चेक करता है। अगर लॉक नहीं दबाएंगे तो जितना टाइम टेस्ट बटन दबा के रखेंगे उतना टाइम वो वोल्टेज देके चेक करेगा, जब छोड़ देंगे वो बंद हो जाएगा।
तो पहले ज़ीरो इंश्योर कर देने के बाद आपको पता चला कि मीटर सही है। तो इसी तरह से कनेक्शन वही रहेगा। जो हम तीनों को मिला के एक जगह में लगा दिए थे उसको निकाल के जो रेड वाला वायर है हमारा एक दस मीटर में लगाएंगे, जो हमारा ई वन पी वन से जो वायर गया था ये दोनों में मिला के उसको हम जिसमें मेजर करेंगे उसमें लगा दिए अर्थिंग में। और रेड वाला और येलो वाला जो लंबा लंबा केबल था बीस मीटर का उसको अलग अलग जगह में हम यहाँ पे लगा देंगे। तो रेड वाला देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, ये थोड़ी देर पे दूर पे लगा हुआ है, दस मीटर के आसपास है दूरी। तो इसको इसे मिट्टी में अच्छी तरह से अंदर करना है, उसको हैमर से आप मार के उसको अंदर कर सकते हैं, जितना अंदर हो सकता है उतना अच्छा है। तो मिट्टी थोड़ा गीला रहेगा तो ये चेकअप पूरा बहुत बढ़िया होगा। पूरा सूखा मिट्टी या फिर कोई ऊपर पड़ा हुआ मिट्टी उसमें करेंगे तो नहीं होगा। तो येलो वाला जो वायर है उसको भी हम कोई दूर पे लगा दिया है। तो आपके पास जितना दूरी होगा उतना में लगाएंगे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इसको ऐसा नहीं कि एक ही डायरेक्शन में लगाएंगे, दो साइड भी लगा सकते हैं। एक लगेगा दस मीटर में, एक लगेगा बीस मीटर में। तो अगर आपके पास इतना ज़्यादा जगह नहीं है तो आप उसको कम में भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से लगाने के बाद यहाँ पे जो सिलेक्टर स्विच दिया हुआ है इसको टेन ओम में करेंगे। तो टेन ओम में करने से क्या होगा कि ज़्यादा एक्यूरेसी आपको मिलेगा। अगर टेन ओम से कम है तो आपको टेन ओम से ही लगा लगा के चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड ओम दबाने से यहाँ पे जो थाउजेंड में दबाने से ज़्यादा आएगा, हंड्रेड में दबाने से पॉइंट आपका यहाँ आ रहा है और टेन में रखने से पॉइंट हमारा यहाँ आ रहा है। तो पॉइंट के बाद और दो डिजिट हमको दिखाएगा, तो इसलिए टेन के टेन में रखने से आपको सही रीडिंग बताएगा। तो अगर टेन से नीचे होगा तो तो टेस्ट बटन दबाने से आप देख सकते हैं two point three four three five ऐसे दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है जब लॉक बटन दबा देंगे तो ये कंटिन्यूसली चेक करता रहेगा। आप यहाँ से देख सकते हैं एक लॉक का सिंबल दिखा रहा है और एक फ्लैशिंग का सिंबल आ रहा है। फ्लैशिंग का सिंबल जो दिखा रहा है उसका मतलब ये है कि ये कंटिन्यूसली चेक हो रहा है, अभी कंटिन्यू चल रहा है। तो अभी 2.49 जो है वो बहुत ही ख़राब अर्थिंग है। तो उसमें अभी देखिए आप भी देख सकते हैं ये पूरा सूखा पड़ा है मिट्टी। तो इसमें हम नमक वाला पानी या फिर जो नॉर्मल पानी जो भी होगा हम डाल के उसको सही कर सकते हैं इसको। तो इसको जो सही करने का तरीका है, नमक वाला पानी आप उसमें डालेंगे कंटिन्यूसली तो एक हफ्ते तक, तो ये आपको रीडिंग एक हफ्ते के बाद करेंगे तो आपको बहुत ही बढ़िया रीडिंग देगा और अर्थिंग का काम आपका भी हो जाएगा।